हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने किचन Pratyansh Kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके हाजिर हैं मिनी थाली बोल सकते हैं या छोले पूड़ी बोल सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना, आप मिनटों में बना के इसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए हमने ये छोले कैसे बनाए हैं आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने घी डाला है तीन बड़े चम्मच, उसमें ऐड किया है काली मिर्च दस से बारह, तीन से चार हरी इलायची ऐड करें और जीरा एक छोटा चम्मच और साथ में हींग। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाएँ तो इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज मैंने यहाँ पे तीन लिए हैं मीडियम साइज़ की, जिसको मैंने रफली कट किया है। इसको हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। ये हल्का ट्रांसपेरेंट जैसा दिखने लगेगा, आपको सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का कलर भी चेंज हो गया है, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट जैसा दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पे हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। ड्राई मसाले मैंने दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक छोटा चम्मच लिया है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, और यहाँ पे मैं हल्दी डालना भूल गई थी तो अभी मैं हल्दी डाल दे रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर लगे आपको कि मसाले जल रहे हैं तो आप थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दें। यहाँ पे मसाले भुन चुके हैं तो मैंने यहाँ पे धनिया पत्ती जो कि थोड़े बड़े बड़े पीसेज में कट करके डाल दिए हैं। यहाँ मैंने तीन टमाटर लिए हैं, इसको भी मैंने रफली कट किया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है, नमक ऐड कर दिया है ताकि जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद से हम क्या करेंगे कि इसको ढक देंगे। ढक्कन लगा के पकाने से जो टमाटर हैं वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टमाटर हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, गल चुके हैं। तो क्या करेंगे कि थोड़ी देर जो पानी इसमें दिख रहा था उसको आपको थोड़े ड्राई कर लेने हैं, जला लेने हैं। तो यहाँ पे जो मसाले हैं ना टमाटर प्याज के साथ अच्छे से भुन चुके हैं, तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में फिर से हम घी ऐड करेंगे दो दो बड़े चम्मच। यहाँ पे मैंने घी ऐड कर दिया। अब ऐड करेंगे यहाँ पे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च एकदम फाइनली चॉप्ड किया हुआ। आप यहाँ पे पेस्ट भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ऐसा डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पे मैंने ये चने लिए हैं, उबले हुए चने हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक बार ऐसे आप छोले बना के ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल अलग तरीका बता रहे हैं इस छोले को बनाने का। तो इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद से ऐड करेंगे इसमें कुछ चीज़ें। अभी फ़िलहाल के लिए इसे हम ढक देते हैं। इसमें भी हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे कि हमने पहले भी नमक ऐड किया है। थोड़ा सा चीनी ऐड करेंगे ताकि जो छोले में जो हल्का सा कड़वाहट होता है ना वो निकल जाए।
वो चीनी डालने से वो बैलेंस करेगा। तो इसे कवर कर दिया है मैंने। अब देख सकते हैं थोड़े से ये जो चने हैं भून चुके हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के साथ। तो यहाँ पे जो हमने प्याज और टमाटर लिए थे ना, उसे यहीं पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च और थोड़ा सा हींग डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर से जो हमने वो टमाटर प्याज जो लिया था उसका मैंने पेस्ट बना लिया है कुछ इस तरीके से। अब इसमें हम सारा पेस्ट डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मसाला पहले से भुना हुआ है तो इसको बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप चने के साथ एक मिनट ज़रूर इसे भुनें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल मतलब इतनी अच्छी खुशबू आ रही है मसालों से ना, क्या ही बताएँ। आप बनाइएगा तो ज़रूर बताइएगा। अच्छे से मैंने मसाले मिक्स कर दिए हैं। फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे आलू भी ऐड कर सकते हैं, मैंने आलू नहीं डाला है। चनों के साथ आलू का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, ऐसे भी अच्छा लगेगा। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम पानी ऐड कर दिया, अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब ढक के इसे पाँच से छः मिनट तक पकने देंगे या फिर सात मिनट भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मसाले हैं वो अच्छे से भून सॉरी जो सब्ज़ी है हमारी वो अच्छे से पक चुकी है और मसाला जो है वो भी गाढ़ा हो चुका है, ग्रेवी जो है हमारी। बस हमें यहाँ पे क्या करना है, गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। आप चाहें तो यहाँ बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दी है और ये हमारे छोले बन के रेडी हो चुके हैं काले चने के। तो अब हम बना लेते हैं पूरियाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। एक बार इस अलग तरीके के छोले को बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। अब यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है दो कप। अब इसमें मैंने दो चम्मच घी भी ऐड किया है, इससे आपके पूड़ियाँ ना करारे करारे से बनते हैं। तो अब क्या करेंगे, अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसका थोड़ा सा नरम नहीं, थोड़ा सा हार्ड आटा लगा के और तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं, जैसे आप पूड़ियों के लिए लगाते हैं वैसे ही आप इस आटे को लगा के तैयार करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आटा है ना वो थोड़ा सा मैंने गूँथ लिया है, ये देखिए, और आटा लग के बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे हम क्या करेंगे ना कि कवर करके रख देंगे दस मिनट के लिए। अब हम क्या करते हैं, सैलड या सलाद बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बाउल ले लिया है, बाउल में डाल दिया है टमाटर एक, आधा खीरा बारीक कटा हुआ, एक प्याज बारीक कटी हुई और धनिया पत्ती फ्रेश हरे धनिया की पत्ती डाल दी है, हरी मिर्च एक डाल दिया है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। ये चाट मसाला है, मैजिक मसाला, जो कि दो तीन दिन पहले ही मैंने इसकी वीडियो डाली है, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। वीडियो की स्पीड मैंने थोड़ी सी बढ़ा दी है।
ताकि वीडियो लंबी ना हो। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ दिया है। अब इससे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास वो मैजिक मसाला नहीं है तो आप क्या करें, काला नमक ऐड करें, चाट मसाला ऐड करें और सफ़ेद नमक ऐड करें। बस अच्छे से मिक्स करें और तैयार है हमारा ये सैलेड सलाद। इधर हमारा आटा भी फूल चुका है तो इसे एक बार फिर से गूँथ लेंगे। उसके बाद से हम इसकी पूरियाँ बनाएँगे। तो यहाँ पे आटा भी लग चुका है। अब छोटे छोटे इसके बॉल्स बनाएँगे। जितने बड़े आपको पूरियाँ रखनी है उसके हिसाब से आप बॉल्स को बनाएँ। और यहाँ पे मैंने दो लोई बना ली है, चौका बेलन ले लिया है यहाँ पे। अब पूड़ियाँ बेल लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा बड़ी पूड़ियाँ मैंने नहीं बनाई है, मीडियम साइज़ की यहाँ पे पूड़ी बनाई है, देखिए। बस बहुत ज़्यादा मोटी भी आपको नहीं रखनी है क्योंकि मोटी पूड़ियाँ खाने में भी अच्छी नहीं लगती हैं। और ऐसे ही मैंने बहुत सारे थाली की रेसिपी दी है, वेज थाली, उसे भी आप ज़रूर चेक करें, वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पे मैंने दो पूड़ियाँ बना के रेडी कर ली कर ली हैं। कढ़ाई मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। अब क्या करेंगे कि हाई फ्लेम पे इस पूड़ियों को तल लेंगे। इससे जो हमारे पूड़ियाँ हैं एकदम करारे करारे बनते हैं। तो देख सकते हैं कितनी फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन के रेडी हो चुकी हैं। ऐसे हम अपनी सारी पूड़ियाँ बना के और रेडी कर लेंगे। एक भी पूड़ी ऐसी नहीं होगी जो कि नहीं फूलेगी। एक पूड़ी मैं आपको और दिखाती हूँ, एकदम करारी फूले फूले भटूरे जैसी आपकी पूड़ियाँ बन के रेडी होंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं दूसरी पूड़ी डाल दी हूँ और ये देखिए ये भी एकदम गुब्बारे की तरह फूल जाएँगे। एकदम करारी करारी हमारी पूड़ियाँ बन के रेडी हो चुकी हैं और ये हमारी थाली रेडी हो चुकी है, ये स्पेशल मिनी थाली। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। Thank you.